हेलो दोस्तों नमस्कार कैसे हैं आप सब लोग तो फ्रेंड स्वागत है आपका मेरे यूटीव चैनल सुनील कौशल में दोस्तों आज मैं आप लोगों के लिए छे स्कूलों की वेकेंसिज लेके आया हूँ जो 2021 के लिए निकली है रेजिदेंशल और नौन रेजिदेंशल दोनों तरह के स्कूल होंगे और वेकेंसिज रहेंगी प्रिंसिपल्स पीजटी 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 पी आर्टी और जो नौन टीचिंग वेकेंसिज होती हैं वो भी कुछ स्कूल में आपको फ्री फूड भी मिलेगा और साथ में सेवन्थ पे स्केल तक आपको सेलरी तो दोस्तो आप All Over India से किसी भी स्टेट से हूँ आप इन जॉब्स के लिए अपलाए कर सकते हैं अगर आप पहली बार मेरे चैनल पर आये हैं तो आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब जुरूर करें और अगर आज की इनफॉर्मेशन अच्छी लगती है आप लोगों को तो प्लीज लाइक जुरूर करें मुझे भी आप लोगों की तरफ से एक मोटिवेशन मिल जाएगी दोस्तो आज का सबसे पहला जो स्कूल है उसका नाम है बिशप कॉटन बॉय स्कूल और ये एक रेजिदेंशल स्कूल है ओल आवर इंडिया में सिख्स त रैंक पर ये स्कूल है ठीक है और यहाँ पे आप लोगों के लिए बहुत धेर सारी विकेंसी निकली है इसलिए मैं बार-बार कहुंगा ओल आवर इंडिया से सभी लोग यहां पे apply कर सकते हैं 100 साल से उपर यह school की मियाद हो चुकी है मतलब 100 साल से उपराना school है under more than 100 years और आप infrastructure और photograph से judgment लगा ही सकते हैं कि यह कितना शांदार school होगा तो अब यहां पे क्या-क्या vacances हैं वो देख लेते हैं आपसे request रहेगी वीडियो को शुरू से लेकर के अंत तक देखें चैनल को सबस्क्राइब करना चाहें कर सकते हैं लेकिन जादा से जादा दोस्तों को जुरूर यह links भेजें ताकि किसी न किसी का फाइदा हो जाए तो दोस्तों यहां सब डिपार्टमेंट्स में जॉब्स निकली है सबसे पहला डिपार्टमेंट है किंडर गार्टन डिपार्टमेंट जिसमें associate teachers की requirement है regular degree होनी चाहिए in any subject entity along with good written and spoken English besides this computer teachers की requirement है regular BSE, computer science और BCA साथ में entity along with good written and spoken English होनी चाहिए तो यह तो थी kindergarten के लिए vacancies associate teacher और computer teacher की इसके बाद junior school में teacher की requirement है आपके पास regular degree होने चाहिए any subject में B.A.D. होने चाहिए written and spoken English के साथ associate teachers की requirement है junior school में you should have regular degree in any subject with B.A.D. Kannada teacher की requirement है और Hindi teacher की भी requirement है Kannada teacher के लिए B.A. या MA in Kannada with B.A.D. and for Hindi teacher regular B.A. and MA in Hindi with B.A.D. अब middle school की तरफ आते हैं middle school में mathematics teacher की requirement है you should have regular B.A.C. degree with mathematics as one of the subject to be studied for three years और M.A.C. mathematics with B.A.D. besides this physics teacher की requirement है physics आपकी B.A.C. with physics होने चाहिए या M.A.C. physics साथ में B.A.D. होने चाहिए अगली vacancy है English teacher की regular B.A. आपकी English literature as one of the subject major subject होने चाहिए three years में या MA English साथ में B.A.D. होने चाहिए फिर उसके बाद अगली vacancy है history teacher की अब senior school की तरफ चाहते हैं senior school के लिए mathematics teacher required है you should be M.A.C. mathematics B.A.D. with good written and spoken English and geography teacher is also required should have M.A.C. geography with B.A.D. for I.A.C. mathematics teacher is required regular M.A.C. होने चाहिए mathematics में और साथ में B.A.D. होने चाहिए with good written and spoken English तो अगर आप इन jobs के लिए interested हैं तो you can apply to the principal Bishop Cotton Boy School Residency Road Bangalore लास्ट जो है submission of application की 18th of August 2021 before 3 p.m. आप लोगों को यहां पे apply करना है दोस्तों तो आप through courier भी अपना बायरेटा speed post के थू भी इस school को अपना बायरेटा भेज सकते हैं तो अब यह देखो one of the best school में आप लोगों को बता रहा हूँ यहां पे अगर आप apply करते हैं salary आप लोगों की 7th pay scale से तक रहेगी और यह एक residential school है खाना पीना रहना आपका free of cost रहेगा अब बात करते हैं अगले school के बारे में दोस्तों आज का वीडियो आप लिए बहुत special है इसलिए चैनल को सब्सक्राइब जुरूर कीजेगा अब अगला जो स्कूल है वहां पे applications मगवाई गई है from trained and competent experience candidates with the master in English for the following subjects यहां पे chemistry, English, social science and computer science की vacancies निकली है अगर आपने graduation, post graduation की है with B.Ed. you can apply nursery teachers की requirement है if you are graduate with entity और P.P.T. Montessori training you can apply counselor and wellness teacher के लिए main psychology और child department development sorry librarian के लिए यहां vacancy निकली है you should be graduate, post graduate in library science and informative science administrative officer is required male candidate, you should be B.B.A. or M.B.A. in administration physical education teacher, nurse, art, music, dance, yoga, karate, robotics, swimming, skating all vacancies are open for all of you so you should be graduate with specialization in the respective disciplines with the adequate experience ठीक है और इसके लावा salary is not a constraint salary बहुत शानदार आप लोगों को यहां पे मिलेगी अगर आप interested हैं तो आप अपना bio data अपना cv और recent photograph principle को भेज सकते हैं cv can also be mailed to principle.dsps at the rate of day देयानंद सागर.a2 ओके तो इनकम है आप लोगों को स्कूल का नाम भी बताता हूँ और ड्रेस भी देयानंद सागर पब्लिक स्कूल है तो है थादर अपना पॉब्लिक स्कूल और यह कडापा अपी में है अंदर प्रदेश में है थादरबाद पॉब्लिक स्कूल एप्रेमेर एजूशनल इंस्टिशिशन इन्वाइट्स एप्लिकेशन पॉप्रिंसिपल प्रिंसिपल एच पीएस कडापा इसे स्ट्रीं के लिए तो प्रिंसिपल की वेकंसी है आप लोगों के लिए यहां पे और उसके लिए हुआ प्रिंसिपलिकेशन पिकंटीश को स्टिप्स पीए कश स्कूलाई तो बडिंसिपल एच्ट एम एंव क्यरिइव दीए प्लिए लोगों स्कूलिए दिरस itself वेगुँ विब लोगुट इसे ही और फिट जूए तर अप्य कर दापा, स्कूल है उसमें अप्लिकेशन मगवाई गई हैं लेक्चरर इन केमिस्ट्री लेक्चरर इन इंग्लिश टीचर इन फ्रेंच तो यह तीन यहां वकैंसी हैं यह शुट भी पोस्ट ग्रेजुएट बिद बी एड और एमेड फ्लॉंसी इंग्लिश एंड कंप्यूटर से पहले तो जो शॉट लिस्टिट कंडिडेट्स होंगे उन्हें फिर कॉल किया जाएगा और यह जो स्कूल है यह एमजी रोड पॉंडिचेरी में है स्कूल का नाम है कि रूवाल्या इंटरनेशनल हायर्स कंडरी स्कूल सो अब बात करते हैं अगले स्कूल के बारे में द 10 तक यहां पर बच्चे हैं स्टूडेंट्स हैं एंड प्रिंसिपल और वाइस प्रिंसिपल के लिए जो अक्याडमी क्वालिफिकेशन होनी चाहिए थे कंडिडेट मस्ट है पोस्ट ग्रेजुएट बिद बीएड और अमेड डिग्री प्रेफरेंस विल भी गिवन तो पी 25 यह से जादा नहीं होने चाहिए सेलरी विल वी बेस्ट सम्मिशन ऑफ एप्लिकेशन 25 अगस्त 2021 से पहले पहले आप लोगों ने अपना बाहरेट आपना रिज्यूम जो है तलर फोटोग्रेफ के साथ इन्हें भेज देना है इस स्कूल के अड्रेस पे कलिंगा भी कर सकते हैं वह एक सिनियर सेकेंडरी स्कूल है वहां पर वाइस प्रिंसिपल और अकैडमी कॉडिनेटर की रिक्वार्मेंट चल रही है दोस्तों और स्कूल का जो नाम है वह राजा रंजीत सिंग सिनियर सेकेंडरी स्कूल तो यहां पर वाइस प्रिंसिपल एंड अकै और email address आपके सामने है, number आपके सामने, इस number के call करके भी आप पुरी जानकारी से ले सकते हैं या directly apply कर सकते हैं So friends, I wish best of luck to all of you, अगर आप लोगों को आज का information अच्छी रगी तो please, please like the video and please subscribe the channel Thank you very much for watching